नमस्कार, मैं अभिषेक और आप देख रहे हैं The Nagari। और हम अभी हैं Rajasthan University के कुलपति सचिवालय के बाहर, जो ऑफिस है कुलपति का, वहाँ आज एक मामला सामने आया है Mahi Hostel से। Mahi Hostel एक गर्ल्स हॉस्टल है Rajasthan University में और उसकी कुछ छात्राएँ यहाँ मौजूद हैं। उनका आरोप है कि इनकी जो लिस्ट निकाली गई थी छात्राओं की, उसमें ऐसी जो जो छात्राएँ थी उनकी सीटें बचने के कारण एक ओबीसी जो छात्र थी उसको उसमें जो है एडमिशन दिया गया था। उसके साथ इन्होंने कुछ आरोप लगाती हुई नजर आ रही हैं, जिनसे हम चर्चा करेंगे क्या मामला है, क्या क्या मामला है।
अ, जी, हम Rajasthan विश्वविद्यालय के माही छात्रावास की छात्राएँ हैं। जो माही छात्रावास है वो पूर्णतः अनुसूचित जाति की छात्राओं के लिए बना गया है। वहाँ पे एडमिशन जो लिए होते हैं वो भी अनुसूचित जाति की छात्राओं के ही होते हैं। परंतु इन्होंने ये गाइडलाइन जारी करी थी कि अगर सीट बचती हैं तो हम दूसरे वर्ग की छात्राओं को भी एडमिशन देंगे। और इसी के साथ उन्होंने परसों जनरल ओबीसी के बच्चों की लिस्ट निकाली थी। हमने कोई भी आपत्ति उस पर दर्ज नहीं करी है, परंतु कुछ कल कुछ वाक्य हमारी हॉस्टल की असिस्टेंट वार्डन के साथ ऐसा हुआ है जी, वो आपको सुनने को मिलेगा, जिसके कारण हमें ये लग रहा है कि वहाँ पे उस छात्रा के साथ जाति सूचक शब्दों का प्रयोग हुआ है। साथ ही साथ एक छात्रा का जो एडमिशन लिया गया ओबीसी की, उसकी मदर के कुछ शब्द ऐसे थे कि जिससे ये आ, हमें पता पड़ता है कि उनको इस हॉस्टल में आने से कुछ प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। जैसा कि उनकी मदर ने ये कहा कि हमारी जो बेटी है वो चौधरी है, तो उसको चौधरी के साथ ही रूम दिया जाए। तो ये सब चीज़ें हमारी हॉस्टल की छात्राएँ बर्दाश्त नहीं करेंगी। तो ये हॉस्टल जो है, जो पूर्णतः अनुसूचित जाति की छात्राओं के लिए बना गया है, तो हम चाहते हैं कि जो भी फॉर्म इन्होंने अनुसूचित जाति की छात्राओं के रिजेक्ट करें, उन्हें वापस लेते हुए और नई लिस्ट निकाली जाए और उन छात्राओं को एडमिशन दिया जाए और जो जनरल ओबीसी की लिस्ट है उसको तुरंत प्रभाव से हटाया जाए। जनरल ओबीसी की लिस्ट सत्रह तारीख को जारी करी गई है, जिसकी अंतिम तिथि बाईस तारीख है। कुल डेढ़ सौ सीटें हैं, जिसमें पिचहत्तर के आसपास पहले एडमिशन हो चुके हैं और वैसे तीन सौ जो टोटल स्ट्रेंथ जो है वो तीन सौ की है। कुछ थ्री सीटर रूम भी यहाँ पे अवेलेबल हैं, लेकिन इन्होंने दूसरे हॉस्टल में भी सीट होते हुए भी, जनरल ओबीसी के जो हॉस्टल है उसमें सीट होते हुए भी Mahi Hostel में उन लोगों को एडमिशन दिया है, तो हम उसकी भी निंदा करते हैं। और, और जो जनरल ओबीसी की सीट जो इन्होंने लिस्ट निकाली है वो लगभग अठहत्तर बच्चों की लिस्ट निकाली है, जो कि आधी स्ट्रेंथ में काउंट होती है, डेढ़ सौ के जो नए एडमिशन होते हैं। तो जब हमारी अनुसूचित जाति की छात्राएँ उस हॉस्टल का फायदा नहीं उठा पा रही हैं तो उस हॉस्टल के होने का हमें क्या फ़ायदा मिलेगा? तो हम यही चाहते हैं कि वो लिस्ट तुरंत प्रभाव से हटा के और जो हमारी असिस्टेंट वार्डन के साथ अभद्र व्यवहार हुआ है उसको उससे माफ़ी मांगी जाए, नहीं इस पर पुलिस कार्रवाई करी जाएगी।
हम ये अ, मैं ये कहना चाहूँगी कि ये एससी कास्ट का हॉस्टल है तो एससी का ही रहने दीजिए और ये नहीं कि एकदम से तुम आधी सीट जनरल ओबीसी के निकल रही है और एससी की आधी बची है और बल्कि एससी ओनली हॉस्टल है वो। फिर भी वहाँ पे आधी आधी मेजोरिटी में चल रहा है। पहले के टाइम तो ये भी था कि थर्टी परसेंट एस सी की रह रही है सेवेंटी परसेंट जनरल ओबीसी की गर्ल्स रह रही हैं वहाँ पे। तो और वहाँ पे ये चीज़ें होती हैं कि चौधरी को चौधरी के साथ रहना है, ये चीज़ें ये चीज़ें नहीं चलनी चाहिए, डिस्क्रिमिनेशन नहीं चलना चाहिए रूम के अंदर ही कि हाँ तुम्हारे को तो रिजर्वेशन मिल जाएगा, तुझे तो ज़्यादा प्रिपरेशन की ज़रूरत नहीं है, ये ये चीज़ें फिर वो क्या मेंटेलिटी तुम रूम के अंदर ही ख़राब होने लग जाती है तो वो अच्छा नहीं लगता। तो हमें चाहिए कि एससी का ही हॉस्टल रहना चाहिए और कैटेगरी का नहीं होना चाहिए, चाहे वो डबल पीजी में आए या डबल डिप्लोमा में आए या कोई भी उनका रीज़न हो।
और क्या क्या
सर गेस्ट खाली करवा रहे थे हम तो एक लड़की गेस्ट थी, पूनम कुमावत नाम है उसका, वो रूम खाली कर रही थी। तो उसने हमारी मैटर मैम और चीफ वार्डन मैम के लिए ये बोला कि ये लोग सिर्फ हमसे पैसे ले रहे हैं और बाकी लड़कियों से नहीं लेंगे, कुछ स्पेशल लड़कियां हैं उनको ये गेस्ट पे रखेंगे। तो उन्होंने ये चीज़ जो थी वो गलत बोली थी, ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैटरन मैम और चीफ वार्डन मैम ऐसी किसी लड़की को नहीं रख रहे हैं जो पर्सनल हो या फिर स्पेशल हो। सारी गेस्ट थी, उनको सबको खाली करवा दिया। तो उन्होंने हमारी वार्डन के बारे में और मैटरन के बारे में गलत बोला। तब हमने उस चीज़ के खिलाफ बोला था कि आप ये जो चीज़ बोल रहे हो वो गलत है, आपको ऐसा नहीं बोलना चाहिए। तो उसके साथ कोई लड़की थी, कविता चौधरी नाम है उसका, तो वो बिना मतलब के गुस्सा करने लगी, भड़कने लग गई कि तुम्हें नहीं पता इनका कि ये लोग क्या है और तुम Mahi Hostel वाले हो, तुम्हारी कोई औकात नहीं है, मैं थप्पड़ लगा दूंगी, तुम अंदर जाओ। उसकी ये वर्डिंग थी। तो उसे सोचना चाहिए था कि वो क्या बोल रही है, और उसने जाति सूचक शब्दों का भी प्रयोग करा है जो बहुत गलत है। बस मैं इतना चाहती हूँ वो लड़की यहाँ पे सभी लड़कियों के सामने आए, वो सॉरी भी बोले और जो लिस्ट लगी है हमारे हॉस्टल में ओबीसी जनरल की, वो लिस्ट भी हटे, नहीं तो सर हम पुलिस कार्रवाई करेंगे।
कुलपति सचिवालय आई हैं, कुलपति से मिलने, क्या रहा, कब का टाइम?
सर इन्होंने तीन बजे का बोला है, वैसे तो ये हमेशा ही तीन बजे का बोलते हैं, तो हमें वीसी मैम से मिलना है और तब तक हम यहीं बैठे हैं, हम नहीं जाएंगे जब तक वीसी मैम हमसे नहीं मिल लेते हैं।
क्या प्रमुख मांगे हैं आपकी?
जो हमारे हॉस्टल में लिस्ट लगी है ओबीसी जनरल की 78 बच्चों की लिस्ट लगी है, उनमें से 17 बच्चों के एडमिशन हो भी चुके हैं। तो हम चाहते हैं कि वो लिस्ट हट जाए, हमें नहीं चाहिए, क्योंकि उन लोगों की खुद की मेंटेलिटी ये है। अब उस लड़की ने एडमिशन लिया, उसकी मम्मी मेरे को आके ये बोल रही है कि हमारी बेटी चौधरी है, इसको चौधरी के साथ ही रूम देना। तो ये चीज़ें सर हमारा भी माइंड फिर इस चीज़ से डिस्टर्ब होता है, और वो लोग भी अब अगर वो लोग हमारे साथ रहना ही नहीं चाहते हैं तो हम ये चाहते हैं कि वो लिस्ट ही हट जाए।
कितने जो है एडमिशन हुए हैं?
78 बच्चे हैं, जिनमें ओबीसी के भी है, जनरल के भी है, ईडब्ल्यूएस की भी है और एमबीएस के भी है, एमबीसी के भी है, सॉरी।
और कितने क्या हैं और और भी हैं यहाँ जिनसे हम चर्चा करना चाहेंगे, क्या मामला है?
सो ये हुआ कि हमारा हॉस्टल है वो एससी का है और उसमें हमेशा स्टार्टिंग से घटनाएं होती रही हैं कि एससी की लड़की के साथ अदर कैटेगरी की लड़कियां अच्छा बिहेव नहीं करती और उनको दिक्कत होती है अगर हॉस्टल में, तो फिर प्राथमिकता एससी की गर्ल्स को ही दी जाए और जो रिजेक्टेड फॉर्म है उनको वापस एडमिशन लिया जाए।
अगर एससी के फॉर्म रिजेक्ट होके नहीं होती, मतलब जनरल ओबीसी के
कितने स्टूडेंट जो छात्राएँ हैं वो अदर कैटेगरी से हैं, उसमें कितनी एससी की है?
तो जैसे पिछली बार भी आ, हमारे गर्ल्स ने स्ट्राइक किया था और पिछली बार भी एप्लीकेशन पे साइन हुआ था कि नेक्स्ट टाइम से हम इस हॉस्टल में अदर कैटेगरी को नहीं डालेंगे। पिछली बार भी लिस्ट निकली थी और वो रद्द करवा दी गई थी एक ही दिन में। और पिछली बार भी हुआ था, अब की बार फिर से नहीं मान रहे। अब हम हर साल स्ट्राइक थोड़ा ना करें कि हर साल हम स्ट्राइक करता रहें।
अभी कितने दिन हो गए इसमें? लिस्ट कब जारी हुई थी, कब क्या है?
सत्रह को
ये सत्रह को जारी हुई है,
कितने, कितने के नाम आए इसमें?
सेवेंटी एट गर्ल्स के, जिसमें वन फिफ्टी सीट्स हैं, हाफ फिफ्टी फिफ्टी रेशियो होगा, फिफ्टी अदर कैटेगरी फिफ्टी एससी।
वन फिफ्टी सीट्स है,
बल्कि ये तो प्योरली एससी का हॉस्टल है, ओनली फॉर एससी।
एससी का हो गाइडलाइंस में ओनली एससी लिखा हुआ है गाइडलाइन। हाँ,
कितनी एससी की है, कितनी जनरल की है और कितनी सीट है टोटल?
भरी हुई है, भरी हुई है।
टोटल सीट 150 है। इसमें जो और पहले एडमिशन हो चुके हैं एससी के, फिर कई फॉर्म्स रिजेक्ट कर दिए हैं, 82 फॉर्म के लगभग रिजेक्ट किए हैं, कई double PG, diploma, double diploma ऐसे करके, और ऐसे करके एससी के फॉर्म हटा दिए और जो अब 78 सीट दिए हैं जनरल ओबीसी की, वो हाफ 50% सर 150, 150 में से 78 50% का रेशियो हो गया, लगभग 50%। तो वो एससी के हॉस्टल में ऐसा हो रहा है, जनरल ओबीसी को ज़्यादा मेजोरिटी मिल रही है। आज तो लड़कियां बोल देंगी सर थोड़ा बहुत अवेयरनेस है, कल को तो ये 70% पहुंच जाएगा। आज 50 से 70, 70 से 80%, 20% लड़कियां आ रही हैं, बोलेंगे वैलिड एडमिशन 20 ही है। तो ये है कि पहले एससी के सारे फॉर्म लिए जाएं, then कुछ होता है तब लेते, बट ये है कि एससी के फॉर्म ही रिजेक्ट किए हैं, फिर जनरल ओबीसी के लिए इन्होंने।
अब क्या मांग है आपकी?
अभी हम रिक्वेस्ट करने आए हैं, मैम से बात करने आए हैं कि मैम हमें ऐसे अगर डिस्क्रिमिनेशन भेदभाव चलता रहेगा हॉस्टल में, इस वातावरण में हम रह नहीं पाएंगे, इस इन्वायरमेंट में, तो प्लीज़ इस पे कुछ कार्रवाई कीजिए और ओनली एससी गर्ल्स को ही एडमिशन दिया जाए।
अभी मिले थे या पहले भी आपने शिकायत की थी?
पहले भी करती, हर साल की ये चलता है, ये स्ट्राइक चल रही है।
हर साल होता है ये।
हम तो, हमने तो अभी
पहले बीच में डिप्लोमा के लिए थे।
पहले डिप्लोमा वाली गर्ल्स आई थी, अब डबल पीजी वाली भी बोलना चाह रही थी, बट डबल पीजी वालों को चुप कर दिया गया। अब जाके फिर बाद में वो जनरल ओबीसी की लिस्ट निकली और जनरल ओबीसी की लड़कियों के बीच में डिस्प्यूट हुआ है, तब जाके लड़कियां वापस से आई हैं।
तो उस टाइम आपने शिकायत की थी, तब वीसी ने क्या कहा?
किससे रिगार्डिंग शिकायत?
पहले मिले होंगे डिप्लोमा के लिए आपने बता रहे हैं, तब क्या कहा था?
हाँ,
तब दे दिए गए थे एडमिशन।
तब दे दिए गए थे एडमिशन। तब वो उन्होंने बहुत चक्कर किए काटे हैं, मेहनत की है इन्होंने कि हाँ मैम प्लीज़ हमें एडमिशन दीजिए, डिप्लोमा वालों का एससी का हॉस्टल है, डिप्लोमा वालों को ही नहीं दे रहे आप ये वो।
तब जाके।
जब आप मिले थे वीसी मैम से डिप्लोमा को लेकर कि उसमें एडमिशन ऐसे किए गए, तब क्या कहा था?
वीसी मैम ने तो ये कह दिया था ये आपके हॉस्टल का मामला है तो चीफ वार्डन मैम देखेंगे, लेकिन जब हम चीफ वार्डन मैम को अप्रोच करते हैं तो उनका ये कहना होता है कि मेरे पास ऊपर से प्रेशर है और ये जो मैटर्स हैं ये हमारे जो वीसी मैम ने कहा है हम उसी चीज़ को दे रहे हैं और डिप्लोमा के एडमिशन हम नहीं करेंगे क्योंकि एक साल के एडमिशन हमारी गाइडलाइन में नहीं आते हैं। लेकिन ये हर वर्ष जो है ये एडमिशन देते आए थे और जो हम वैलिड चीज़ की मांग कर रहे थे कि अगर ये हॉस्टल इसके लिए बना गया है तो हमारी बात उस टाइम सुनी गई थी और डिप्लोमा की सत्रह छात्राएं जो यहाँ इस हॉस्टल की थी उनको एडमिशन दिए गए थे डिप्लोमा के अंदर।
तो ये जो छात्राएं हैं इनकी प्रमुख मांग है कि जो उनकी जो कैटेगरी है जिसमें डिवाइड किया गया है उसी को एडमिशन दिया जाए, और अगर नहीं होता है तो ये आज अभी जो सच कुलपति है उससे मिलेगी और उनसे पहले भी इन्होंने मांग रखी है कि जो एडमिशन होते हैं उन एडमिशन के साथ जो इनके साथ जो व्यवहार किया जाता है उस पर भी कार्रवाई करे। कैमरा पर्सन रमाकांत के साथ मैं अभिषेक, जयपुर।